हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। और आज का डेट है फोर्टीन ऑफ अक्टूबर 2023 और आप सभी का मैं स्वागत करता हूं अपने वीकली जो टेक्निकल एनालिसिस कुछ स्टॉक्स लेकर आता हूं आपके लिए। उसमें आज फिर से मैं आपके लिए 10 से 12 स्टॉक लेकर आया हूं जो pure investing pure swing trade के लिए होगा। उसका टारगेट 2 से 3 दिन में, एक सप्ताह 10 दिन के अंदर बहुत अच्छा टारगेट मिल सकता है। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो लास्ट वीक में मैंने जो स्टॉक्स आपके लिए पुट करके दिया था, जो स्टॉक्स मैंने पिक किया था गाइज आपके लिए, वो किस तरीके से परफॉर्म किए हैं यहाँ पर आप देख सकते हो। तो मैंने जो स्टॉक्स बताए थे उसमें जो स्टॉक लास्ट वीक में बताया था उसका हाई का ब्रेक होने के बाद ऊपर जाना बड़ा मैंडेटरी है उसमें एंट्री के लिए। तो लास्ट वीक का जैसे जीएमआर इंफ्रा है, एल एन टी फाइनेंस है, टोरेंट फार्मा और ट्राइडेंट, ये चार स्टॉक जो है वो एक्टिवेट नहीं हुआ, हाई को ब्रेक नहीं किया तो उसमें कोई एंट्री हमारी नहीं बनी। उसके बाद गए जो स्टॉक्स थे बेस्ट परफॉर्मिंग में आप देख सकते हो वास्कॉन इंजीनियरिंग, उसने लगभग आप यहाँ पे देखो तो 14.5% का परफॉर्म किया है। मेट्रोपोलिस ने 7.3% दिया हुआ है। उसके बाद स्वान एनर्जी 7% दिया है, मैकडोवेल ने लगभग 6%, बिरला सॉफ्ट 6%, कोई 5%, 4% इस तरीके से दिया है। अगर आप टेन थाउजेंड रुपीज हर एक स्टॉक में इन्वेस्ट करते, एक मैंने एक रफ आइडिया पेपर ट्रेड के लिए बनाया है कि अगर आप इस तरह से करें तो क्या मिल सकता है। तो यहां पर देखें, अगर आप इसमें ट्रेड इन्वेस्ट करते दस हजार रुपये हर एक स्टॉक में, तो आउट ऑफ 10 स्टॉक्स में आपको इन्वेस्ट करना था, तो 1 लाख रुपए अगर आप इन्वेस्ट कर रहे थे तो आपको 5732 मिलता है, जो कि लगभग 5.7% है। यानी फाइव ट्रेडिंग सेशन में, फाइव ट्रेडिंग सेशन में यानी इन अ वीक अगर आप देखें तो मेरे स्टॉक्स को, इनको अगर आप Portfolio में रखें तो आपको 5.7% का वीकली रिटर्न मिलता। 5.7% का वीकली, लगभग 6% आपको वीकली रिटर्न मिल सकता था on a paper trade app पे। तो चलिए आज देखते हैं कौन कौन से स्टॉक मैंने पिक किया है, वो किस तरीके से परफॉर्म करने वाले हैं। उससे पहले गाइस हम लोग देखने वाले बैंक निफ्टी क्या कर रहा है, निफ्टी क्या कर रहा है, उसके बाद आगे का डिस्कशन हम लोग जो है वो इसको प्रोसीड अहेड करेंगे। तो अगर आप बैंक निफ्टी को देखते हो तो बैंक निफ्टी को ये लेवल एक अच्छा रेजिस्टेंस हुआ करता था, ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट के बाद यहां पर उसी लेवल पे सपोर्ट लिया है, दोबारा से ऊपर गया था और एक अच्छा सा यहां पर देखिए फर्स्ट टॉप है, ये सेकेंड टॉप है। तो कहीं ना कहीं बैंक निफ्टी जो है गाइस एक डबल टॉप का पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है, एम पैटर्न का फॉर्मेशन करता दिखा है, लेकिन करंट लेवल पे सपोर्ट पे ये ट्रेड कर रहा है। अगर यहां पर एक अच्छा ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन होगा तो दोबारा से मार्केट इस लेवल पे आएगा और उसके बाद ये थर्ड टाइम हिट हो जाएगा इस लेवल पे, तो हो सकता है थोड़ा दिन यहां पर टाइम बिताकर एक बड़ा ब्रेकआउट दिया और फिर मार्केट एक बड़े मूव के लिए 2024 तक में रेडी हो जाए और एक बड़ी मूव आ सकती है। तो करंट लेवल पे हमें देखना है कि जो 44,000 का लेवल है, 44,000 का लेवल एक बेहतरीन सपोर्ट है। अगर 44,000 का लेवल ब्रेक होता है तब जाके आने वाले टाइम में आपको 42,000 का भी लेवल बनता हुआ दिख सकता है। बट 44,000 के लेवल हमारे लिए बहुत ही क्रूशियल लेवल है, तो मुझे नहीं लगता है कि मार्केट को यहाँ से ब्रेकडाउन करना चाहिए। हालांकि डबल टॉप बना है, नेकलाइन पर ट्रेड कर रहा है। नेक्स्ट जो हमने पिक किया गया आपके लिए वो है निफ्टी। निफ्टी का अगर आप वीकली एनालिसिस देखते हैं तो उसमें क्या हुआ है, निफ्टी निफ्टी यहाँ से बड़ा सही ऊपर गया था, उसके बाद एक स्विंग लो लगाया, फिर यहाँ पर गई स्विंग हाई बना है। मार्केट थोड़ा नीचे आने के बाद देखेंगे तो अभी इसके नीचे ब्रेक किया नहीं पिछले स्विंग के। अगर मार्केट को नीचे जाना है तो 19,245 का लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इसके नीचे ये ब्रेकडाउन करता है तब जाकर के निफ्टी जो है वो नेगेटिव सिनेरियो में चला जाएगा। लेकिन अगर 19,750 के ऊपर क्लोज करता है ग्रीन कैंडल का वीकली टाइम फ्रेम में, तो अपने ऑल टाइम हाई जो है लगभग एटीएच उसका भी ये टेस्ट कर सकता है और उसके बाद मार्केट कंटिन्यू कर सकता है यहाँ पर। तो निफ्टी को भी नजर बना के रखें। अभी करंट लेवल पे यहाँ पर जो ट्रेड कर रहा है इस जोन में थोड़ा सा वॉलेटिलिटी आपको देख, बनता हुआ दिखेगा। इसके ऊपर एक अच्छा मोमेंटम है, इसके नीचे एक अच्छी मोमेंटम है, तो ये आप लेवल को ध्यान में बनाकर जरूर रखें। तो आपके लिए जो स्टॉक्स मैंने पिक किया है वो किस तरीके से स्टॉक है, कौन-कौन से स्टॉक है वो भी देखेंगे। उससे पहले एक बार क्रूड ऑयल के छोटी सी एनालिसिस आपको बता दूं। क्रूड ऑयल ने यहाँ पर एक अच्छा सा रेजिस्टेंस फेस किया था इस लेवल पे, उसके बाद ये ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद करंट लेवल पे वहीं पे आया है और वहां से एक इनसाइड कैंडल का फॉर्मेशन दिख रहा है वीकली टाइम फ्रेम में, और ये लगभग 6% जो है वो वन वीक में मूव करता हुआ दिखा है। तो अगर ये अपने हाई को ब्रेकआउट देता है तब जाकर के फिर से ये मार्केट जो है क्रूड ऑयल का एक बेहतरीन अपसाइड के लिए बन सकता है। तो ये भी आप नजर बना के रखें, बिल्कुल टेस्ट लेवल पे कर रहा है। लास्ट वीक में जब मैंने वीडियो बनाया था तो मार्केट यहाँ पे था, आपको एडवांस में बताया था कि यहाँ से जो है क्रूड ऑयल सपोर्ट लेके ऊपर निकल सकता है और क्रूड ऑयल लगभग 5% का मोमेंटम वहां से बना करके दिया हुआ है। तो ये भी आप नजर बना के जरूर रखें। चलिए अब स्टॉक के ऊपर नजर डालते हैं गाइस, कौन कौन से स्टॉक है, किस तरह से परफॉर्म कर सकता है। उस स्टॉक के पिटारे में जो मेरा सबसे पहला स्टॉक और जो फेवरेट स्टॉक है एक लंबा ट्रेंड के लिए वो है आपका इप्का लैब। मैं इप्का लैब का वीडियो हमेशा जब भी एक वीक में बनाता हूं तो जरूर बताता हूं। इस इस वीक में भी इप्का लैब बड़ा अच्छा मोमेंटम दिया है। अगर आप price action को देखते हो तो आप यहाँ क्लियर कट देखते हो मार्केट ने एक लगातार रेजिस्टेंस बनाया था, इस लेवल पे ब्रेकआउट दिया, फ्लैग एंड पोल पैटर्न का फॉर्मेशन किया और उसका भी ब्रेकआउट देता दिखा है। साथ ही साथ अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पर एक इन जो है inverse head and shoulder pattern का भी फॉर्मेशन कर रहा है, trade easy पैटर्न भी इसे कह सकते हैं। तो ये वाला पैटर्न के ऊपर ब्रेकआउट देखे तैयार है। मुझे लगता है कि अब इसमें एक अच्छी मोमेंटम आ सकती है और जो मोमेंटम का टारगेट हो सकता है लगभग 1150, 1150 तक का हमारा टारगेट यहाँ से बनता हुआ दिख रहा है इप्का लैब में। वॉल्यूम देखेंगे तो वॉल्यूम अच्छा बनता दिखा है। अगर आरएसआई देखते हैं तो आरएसआई भी बहुत अच्छे लेवल पर ट्रेड कर रहा है, मोर देन 70 के आसपास है। तो गाइस मोमेंटम में कोई कमी यहाँ पर नहीं है इप्का लैब में।
नेक्स्ट स्टॉक जो मैंने आपके लिए पिक करके लाया है उसका नाम है चंबल फर्टिलाइजर। बिल्कुल बॉटम पे दिख रहा है, यहाँ से 20 परसेंट का मोमेंटम मैं चंबल फर्टिलाइजर में एक्सपेक्ट कर रहा हूं। मैंने लास्ट वीक भी बताया था, लास्ट टू लास्ट वीक जब ये ब्रेकआउट दिया था, फिर एक दो वीक तक कंसोलिडेट किया, इस वीक में लगभग सेवन परसेंट का मोमेंटम किया और एक अच्छा लेवल पर ट्रेड कर रहा है। अगर आप यहाँ पे देखें तो एक पैटर्न का भी फॉर्मेशन किया है, ये लेवल पे एक रेजिस्टेंस है। यहां से अगर ये अपने हाई प्री इस वीक का जो हाई है ना उसको तोड़ता है तब हमारी इस ट्रेड में एंट्री होगी और हमारा टारगेट 346 का होगा। और ये 346 का टारगेट लगभग यहाँ पे मैं देखूं तो 20 परसेंट का आरओआई बनता दिखा है। वॉल्यूम में बहुत अच्छा यहाँ पर इजाफा होता दिखा है। आरएसआई देखेंगे तो लगभग 50 के ऊपर ट्रेड कर रहा है गाइस। तो आपको चंबल फर्टिलाइजर को नजर में बना के रखना चाहिए। मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस हिट किया, ब्रेकआउट देकर रिटेस्ट करता हुआ ये दिखा। तो Chambal fertiliser is a good stock जिसपे हम आने वाले महीना, दो महीने, तीन महीने के लिए लगभग 20 परसेंट का मोमेंटम के लिए यहाँ पर जो है इन्वेस्ट करके बैठ सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक जो मैंने लिया है उसका नाम है Gujarat Alkali. Last to last week मैंने गुजरात अल्कली को बताया था, उसके बाद एक वीक थोड़ा परफॉर्म किया था, बट इस वीक में बेहतर यहाँ पर परफॉर्म करता दिखा है। इसका लॉजिक क्या है देखें, एक price action यहाँ पर लगातार इस लेवल पे हिट मार रहा था रेजिस्टेंस को, उसके बाद ये जो जोन है गाइस, एक स्ट्रक्चर बनाया था, स्ट्रक्चर का ब्रेकआउट देता है, ब्रेकआउट के बाद कंसोलिडेट किया, उसके बाद ये ब्रेकआउट देता हुआ ट्रेंड लाइन का और प्लस एक डबल रेजिस्टेंस है उसका भी ब्रेकआउट देता दिखा है। करंट लेवल पे 766 का है, अगर ये हाई ब्रेक हो जाता है तो एंट्री बनेगा, लगभग 934 का हमारा टारगेट हो सकता है। और 934 का टारगेट मैं उम्मीद करता हूं ये 20 परसेंट का टारगेट, कम से कम 15 से 20 परसेंट का टारगेट तो मिलेगा। यहां पर देखिए एक अच्छा वॉल्यूम के साथ अपसाइड गया था, उसके बाद जब ये रेंज में बना था तो कोई वॉल्यूम नहीं मिली थी, बट अब थोड़ी थोड़ी वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा है, आरएसआई अच्छा लेवल पे है, तो गुजरात अल्कली को नजर बनाकर आप अपने वॉच लिस्ट में जरूर रखें गाइस। नेक्स्ट स्टॉक जो मैंने आपके लिए लिया है उसका नाम है Aditya Birla Sun Life AMC limited. इसमें अगर आप देखेंगे तो क्या बनता दिखा है, यहां पर आपको एक अच्छा सा रेजिस्टेंस बना है, multiple time fourth time hit किया, फिफ्थ टाइम आता है, ब्रेकआउट, रिटेस्ट और करंट लेवल पे यहां पे ट्रेड कर रहा है, जो मल्टीपल टाइम इसका एक रेजिस्टेंस हुआ करता था। अगर इसका हाई को ब्रेकआउट देता है, वॉल्यूम भी ठीक आ रहा है यहां पर, और अगर आप देखोगे तो आरएसआई अच्छी जगह पे है। अगर इस लेवल के हाई को ब्रेक करता है ना, 460 के ऊपर इसमें एंट्री मारेंगे, लगभग टारगेट 586 का है और यहां पर मैं टारगेट देखता हूं आने वाले टाइम में वो 30 परसेंट आरओआई मुझे एक्सपेक्ट हो रहा है यहां पर आदित्य बिरला सन लाइफ में। तो अपने वॉच लिस्ट में जरूर इसे बना करके रखें, एनालाइज करें, आपको अच्छा लगे तो इसके ऊपर आप ट्राई कर सकते हैं कुछ क्वांटिटी के साथ। नेक्स्ट स्टॉक जो मैंने पिक किया आपके लिए नाम है एशियन ग्रेनिटो इंडिया। अगर आप इसमें देखते हो एशियन ग्रेनिटो में क्या बन रहा है, इसमें अगर आप price action देखते हो तो एक डब्लू पैटर्न का फॉर्मेशन करता दिखा है यहां पर। ये फर्स्ट आपका पुल बैक है, सेकेंड पुल बैक यहां पर आप देखें थोड़ा धीरे धीरे अपसाइड गया, यहां पर रेंज बनाया, फ्लैग एंड पोल बनाने की कोशिश किया या रेक्टेंगल पैटर्न बुलिश वाला ब्रेकआउट दिया। अगर इस लेवल के ऊपर ब्रेक करता है, अपने हाई को ब्रेक करता है जो कि लगभग 77, 76 का है, तो हमारा टारगेट हो सकता है 94.5 96.6595 का लगभग, और ये 26% का मोमेंटम बनता हुआ मुझे आरओआई यहाँ पर दिख रहा है। वॉल्यूम को देखोगे तो बहुत जबरदस्त यहाँ पर वॉल्यूम आता हुआ दिखा है। आरएसआई भी देखेंगे तो आप अच्छा मोमेंटम पे ट्रेड करता दिखा है। एशियन ग्रेनिटो को आप अपने वॉच लिस्ट में बनाकर जरूर रखें एनालिसिस के लिए। नेक्स्ट स्टॉक जो मैंने पिक किया है गाइस, उसका नाम है सिनेविस्टा लिमिटेड। सिनेविस्टा लिमिटेड का price action क्या बन रहा है, एक यहां पर अगर आप देखोगे ना तो एक कप एंड हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन है। मार्केट एक लंबा कंसोलिडेट किया, दोबारा कंसोलिडेट किया था, यहां पर एक का, ये आपका कप है, ये हैंडल का फॉर्मेशन किया है। अगर इस लेवल के हाई को ये ब्रेक करता, हाई को ब्रेक करता तो हम यहाँ पर बैठ सकते हैं अच्छा टारगेट के लिए। 19.85 से ट्रेड कर रहा है हमारा टारगेट लगभग अगर आप देखोगे ना तो ये 23 24 का हो सकता है। 16 से 6 के आसपास अगर निकलता है तो कम से कम यहाँ पे 20% का टारगेट जो है वो सिनेविस्टा में भी मुझे आने वाले टाइम में दिख रहा है। वॉल्यूम देखेंगे तो वॉल्यूम में इजाफा होता दिखा है बहुत अच्छा, आरएसआई एक अच्छे लेवल पे है, तो इसे आप अपने वॉच लिस्ट में जरूर बना करके रखें। सिनेविस्टा लिमिटेड को इसको अपने वॉच लिस्ट में जो है ऐड करें। नेक्स्ट स्टॉक हमारे पास है, उसका नाम है Bajaj health care limited. Bajaj health care limited का वीकली टाइम फ्रेम मैंने लगाया है। वॉल्यूम देख रहे हो ना, जबरदस्त वॉल्यूम आई है, आरएसआई बेहतरीन लेवल पे है। एक अच्छा सा कंसोलिडेट किया था और यहां पर देखे ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट दिया था। ब्रेकआउट के बाद थोड़ा सस्टेन किया, फिर से ऊपर में एक बढ़िया कैंडल के साथ तैयार है। मुझे लगता है कि इस लेवल का जो रेंज है ना, ये हाइट है, इसी रेंज का कैलकुलेशन किया जाता है टारगेट के लिए। लगभग 612 का हमारा टारगेट हो सकता है यहाँ पे। और ये 612 का जो टारगेट है ना गाइस, ये ऑलमोस्ट आप देखोगे तो 25% का आरओआई बनता हुआ मुझे दिखा है। तो अभी तक जितने स्टॉक बताए हैं सब 20 प्लस वाले जो है, 20% प्लस वाले आरओआई वाले स्टॉक मुझे दिखे हैं, इन पे नजर बना के जरूर रखें। नेक्स्ट स्टॉक जो मैंने लिया है सोनाटा सॉफ्टवेयर, इन लोग का मैं डेली के टाइम फ्रेम में एनालाइज करता हूं। कुछ स्टॉक्स वीकली टाइम फ्रेम पे थे, कुछ जो है वो वीकली के अलावा डेली पे हैं, तो इनको भी नजर बना के जरूर रखें। डेली टाइम फ्रेम में मुझे ये एक जो है वो फ्लैग एंड पोल पैटर्न का फॉर्मेशन किया है, ब्रेकआउट दिया, रिटेस्ट करके तैयार है। अगर ये हाई को ब्रेक करता है तो पहला टारगेट जो है इलेवन टू वन का है और यहां से ये टारगेट लगभग मैं देखूं तो 3% का जो है वो आरओआई मुझे दिख रहा है। हो सकता है एक दो दिन में ये टारगेट दे दे। वॉल्यूम यहां पर अगर आप देखेंगे तो वॉल्यूम में भी ब्रेकआउट होता हुआ यहाँ पे दिखा है, आरएसआई एक अच्छा लेवल पे है, तो आप इसे नजर बना के जरूर रखेंगे। इस सोनाटा सॉफ्टवेयर आपके वॉच लिस्ट में होना चाहिए। नेक्स्ट स्टॉक जो है हमारे पास है जिसके ऊपर हम एनालाइज करने वाले हैं, उसका नाम है तमिलनाडु मर्का bank, T M B L. T M B L, T M B L में अगर आप देखते हैं तो क्या बनता दिखा है, एक डब्ल्यू पैटर्न का फॉर्मेशन करता दिखा है। यहाँ पे डब्ल्यू बोल सकते हैं या फिर आप इसे असेंडिंग ट्रायंगल का फॉर्मेशन देख सकते हैं। ब्रेकआउट दिया हुआ है। यहाँ पर देखेगा जब डाउन में आया था तो एक अच्छे रेड कैंडल के साथ एक जॉसन वॉल्यूम है। आरएसआई भी यहाँ पे बढ़िया ट्रेड कर रहा है, तो अगर ये हाई को ब्रेक करता है ना तो उसके बाद आप टारगेट लगभग ये हाई के आसपास का रख सकते हो। 600 तक का टारगेट, 600, 610 का टारगेट हम यहाँ पे एक्सपेक्ट 580 के बाद एक्सपेक्ट कर सकते हैं टीएमबीए में। तो आप अपने वॉच लिस्ट में इसे जरूर बना कर रखें।
नेक्स्ट स्टॉक, अभी अभी ये इतना ही स्टॉक है, एक स्टॉक आपके वॉच लिस्ट में होना चाहिए और एक स्टॉक जो एनालाइज करना है आपको उसके ऊपर नजर बना के रखिएगा। स्टॉक का नाम है गाइज, जिस स्टॉक की मैं डिस्कशन करना चाह रहा हूं यहाँ पे, उसका नाम है मारुति। मारुति का एनालिसिस आप जरूर करिएगा, मारुति लिमिटेड का। मारुति लिमिटेड आपके लिए समझिए एक तरह से होमवर्क है, असाइनमेंट है, इसके ऊपर मारुति पर वर्कआउट करिए, एनालाइज करिए और मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा मारुति के ऊपर कि आपका क्या व्यू बनता है और क्या-क्या पैटर्न बन रहा है। साथ ही साथ गाइज आप लोग को मैं बता दूं कि जो स्टॉक्स मैंने बताया उनमें से कमेंट करके बताइएगा आपका फेवरेट कौन सा स्टॉक है, कौन सा स्टॉक की एनालिसिस देखकर आपको लगता है कि ये वो स्टॉक है जिसके ऊपर बेट लगाया जा सकता है। इप्का लैब है, चंबल फर्टिलाइजर, गुजरात अल्कली है, फिर उसके बाद है यहाँ पर आदित्य बिरला सन लाइफ, उसके बाद है Asian Granito, Cinevista, Bajaj health care, Sonata software, Tata Elxsi and TMB, Tamilnad Mercantile bank limited. Comment करके बताइए कि इनमें से कौन सा आपका फेवरेट स्टॉक बनता हुआ दिखा है, किसके ऊपर बेट लगाना सही होगा, ताकि मुझे भी थोड़ा कॉन्फिडेंस आए कि हाँ आपको मेरे जो एनालिसिस उससे बेनिफिट होता है और साथ ही साथ कुछ अच्छा लर्निंग मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। मैं एक डिस्क्लेमर बता दूं, ये वीडियो बनाने का मेरा सिर्फ और सिर्फ मकसद होता है कि आपके लिए एक डेडिकेटेड वॉच लिस्ट तैयार हो जाए जिसके ऊपर आप एनालाइज करें और Financial Advisor से कांटेक्ट करके अपना इन्वेस्टिंग का प्लान कर सकते हैं। तो गाइज अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, वीडियो कमेंट करके बताइए कौन सा स्टॉक बेहतर है और गाइज वीडियो को शेयर करना ना भूलें। आज के लिए मैं आज यहीं पे आपसे विदा लेता हूं। Thank you guys, thanks a lot.